गुड मॉर्निंग एवरीवन। कुछ ट्यूटोरियल के जो डाउट्स हैं ट्रिग्नोमेट्री के, वो डिस्कस करेंगे। vmc के क्वेश्चन है, तो देखते हैं JEE लेवल के क्वेश्चन है, तो देखिए कैसे कर सकते हैं क्वेश्चन। बहुत ईजी क्वेश्चन है, ट्यूटोरियल वन है इसलिए बेसिक है। क्या पूछा हुआ है, find the value of x which satisfying this equation where x belongs to zero to two pi. जब भी ऐसा क्वेश्चन माइंड में आता है तो सबसे पहले माइंड में ये आता है क्वेश्चन के कि हम क्या कर सकते हैं, सारी क्वेश्चन को सेम बना सकते हैं। यानी यहाँ पे अगर कॉस स्क्वायर है तो इसको हम साइन स्क्वायर बना सकते हैं। एक तो अप्रोच ही हो सकती है बेटा, ठीक है। हम क्या कर सकते हैं, इसको कॉस स्क्वायर को लिख देते हैं one minus sine square x और सबको एक साइड ले जाते हैं। तो जब हम सबको एक साइड ले जाएंगे तो ये जो minus two sine square x है वो जाके बन जाएगा two sine square x. Sine x वहाँ ऑलरेडी बैठा है और यहाँ पे प्लस टू तो जाके बन जाएगा माइनस टू, तो one minus two minus one. अब एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई जिसके फैक्टर बनाने हमें। तो हम क्या करते हैं, साइन एक्स को लिख देते हैं two sine x minus x, ताकि सम साइन एक्स ही रहे और product minus two sine square x हो जाए। अब हम देख रहे हैं यहाँ से ना टू साइन एक्स कॉमन ले लेते हैं। यहाँ से टू साइन एक्स कॉमन अगर हम ले लेंगे तो ये बन जाएगा sine x plus one, minus one common आ जाएगा तो साइन एक्स प्लस वन, और पूरे से फैक्टर बन जाएगा हमारा। अगर हम साइन एक्स प्लस वन पूरे से कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास आ जाएगा sine x plus one into two sine x minus one equal to zero. तो यहाँ से हमारे पास आ गया साइन एक्स या तो माइनस वन होगा या फिर sine x one by two होगा। अब हमारे पास ये वैल्यूज आ गई। अब हमें देखना है कब ये इस इंटरवल पे आती है, राइट। तो हम प्रिंसिपल वैल्यूज़ की बात करते हैं, तो देखते हैं बेटा कि हम पहले देखते हैं साइन एक्स माइनस वन कब होगा, ठीक है। तो ना पहली बात हम याद होगा आपको, मैंने प्रिंसिपल SOLUTION में बताया था कि हम क्या करते हैं, क्वाड्रेंट का यूज़ करते हैं। पहले हम देखते हैं कि नेगेटिव वैल्यू आएगी कहाँ साइन एक्स की वैल्यू। तो हमें पता है यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज में ऑल साइन टेन और कॉस ये होता है, यानी साइन एक्स नेगेटिव है तो इधर और इधर होगा, और कोई अगर एंगल इधर है तो उसको पाई प्लस अल्फा लिखते हैं, यहाँ होता है तो टू पाई माइनस अल्फा लिखते हैं, इधर अल्फा लिखते हैं और यहाँ पे पाई माइनस अल्फा, याद होगा आपको। तो क्योंकि हम ये कह रहे हैं कि साइन एक्स नेगेटिव है तो या तो इधर होगा या इधर होगा, इसका मतलब एक्स की वैल्यू या तो पाई प्लस अल्फा होगी या टू पाई माइनस अल्फा होगी। और अल्फ़ा बेसिकली क्या होता है, अल्फ़ा होता है कि अगर हम शुरू में फर्स्ट क्वाड्रेंट में देखते हैं तो इसकी वैल्यू ये वन कब होती है। बेसिकली हमें देखना है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर होता तो वन कब होता, नेगेटिव तो क्वाड्रेंट की वजह से आया तो माइनस को नहीं देखते हम, हम देखते हैं ये वैल्यू कब आती। तो साइन एक्स वन कब होता है, नाइन्टी डिग्री पे, यानी पाई बाय टू पे। तो जैसे ही हमने एक अल्फ़ा को पाई बाय टू पुट किया तो हमने देखा ये दोनों आंसर मैच कर रहे हैं। इसका मतलब है ये यहाँ पे मैच करने का मतलब है ये जो एंगल है, इसका मतलब है ये एंगल इस लाइन पर लाई कर रहा होगा यहाँ पे, इसलिए हमारे दोनों आंसर मैच कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारे एक्स की वैल्यू होगी थ्री पाई बाय टू, ये तो हुआ एक से आंसर।
दूसरे से क्या होगा, दूसरा था हमारा sine x equal to half. तो जब साइन एक्स हाफ है तो हम देखेंगे साइन एक्स हाफ कब आता है, हाफ होता है इस क्वाड्रेंट में और इस क्वाड्रेंट में, यानी हमारा एक्स जो हो जाएगा वो या तो अल्फ़ा हो जाएगा या पाई माइनस अल्फ़ा हो जाएगा। अब अल्फ़ा के लिए हम देखते हैं कि साइन की वैल्यू टेबल में हाफ कब आती है, तो हम कहते हैं थर्टी डिग्री पे आती है, यानी अल्फ़ा हो जाएगा पाई बाय सिक्स और ये हो जाएगा pi minus pi by six, यानी फाइव पाई बाय सिक्स। यानी हमारे ओवरऑल तीन आंसर आ गए, three pi by two, pi by six और फाइव पाई बाय सिक्स। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम कर सकते हैं। ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता था कि ज़ीरो से टू पाई के बीच में कितने SOLUTION आ रहे हैं, तो हम उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन को मैनिपुलेट कर देते, मतलब चेंज कर सकते थे कि थ्री लिख देते। अब देखिए इसका एक और तरीका माइंड में आ रहा है, क्योंकि क्या होता है जब भी कोई क्वेश्चन आता है ना तो हम उसका ऑल्टरनेटिव मेथड भी देख लेते हैं। यहाँ पे ये तो कंफर्म है कि हमें साइन में कन्वर्ट करना था या कॉस में। दूसरा ऑल्टरनेटिव मेथड क्या आ रहा है मेरे माइंड में कि हम क्या कर सकते हैं बेटा, हम इसको एक बार देखते हैं, इसको एक और तरीका देख सकते हैं कि ना मेरे पास था यहाँ पे two sine square x, alternative method बता रहा हूँ, अगर आपको अच्छा लगे तो आप इस मेथड से भी कर सकते हैं, राइट। यहाँ था साइन एक्स, यहाँ प्लस वन और ये कॉस, कॉस स्क्वायर एक्स था। ध्यान से देखिएगा इस मेथड को, बहुत अच्छा मेथड है, शॉर्टकट से भी कर सकते हैं, एक तरह से इसको शॉर्टकट की तरह कह सकते हैं। तो मेरे को स्ट्राइक किया कि यहाँ पे अगर मैं वन को इधर ले आऊँ तो two cos square x minus one हो जाएगा। ये तो कॉस टू एक्स का फॉर्मूला होता है, है ना, कॉस टू एक्स का फॉर्मूला होता है ना, two cos square x minus one. इधर ये साइन एक्स है, इसको भी हम कन्वर्ट कर देते हैं साइन एक्स को कॉस नाइन्टी माइनस एक्स। अब cos theta equal to cos alpha, या तो जनरल SOLUTION का फॉर्मूला लगा दो, या हमें कहते हैं कि कॉस अगर ये इक्वल है तो ये दोनों एंगल इक्वल होंगे, तो two x equal to pi by two minus x हो जाएगा। यहाँ से three x equal to pi by two आ जाएगा, क्योंकि एक्स को उधर ले गया, एक्स की वैल्यू होगी पाई बाय सिक्स, एक आंसर आ गया। अब हमें पता है कि कॉस पॉजिटिव, मतलब क्योंकि हमने देखा ना cos x equal to cos x है यानी पॉजिटिव है, तो यहाँ होता है और यहाँ होता है, यानी इसका मतलब है घूम के यहाँ पे आ सकता है। यानी हम ये भी कह सकते थे कि कॉस एक्स, ये जो टू एक्स है बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि ये जो टू एक्स है, इसको डायरेक्ट लिख देता हूँ मैं, ये जो टू एक्स है तो ये टू पाई माइनस थीटा होता तब भी चल सकता था। तो इसका मतलब है यहाँ जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा two x equal to two pi minus pi by two minus x, ये माइनस एक्स इधर आएगा तो ये बन जाएगा थ्री एक्स, ये बन जाएगा फोर <clears throat> <clears throat> Four minus one three pi by two, तो एक्स एक्स टू थ्री से थ्री कट गया, एक्स की वैल्यू होगी पाई बाय टू। हम ये भी कह सकते हैं कि वापस घूम के अगर ये इधर घूम के वापस इधर चला जाए तब भी पॉजिटिव होगा, यानी two x equal to two pi plus pi by two plus x कर दें तब भी हमारा आंसर सेम आएगा, क्योंकि cos two pi plus theta cos theta होता है। तो उस केस में टू एक्स में से एक्स चला जाएगा और ये बन जाएगा फाइव पाई बाय टू, है ना। ये आपका आंसर है। सॉरी ये माइनस था, यह माइनस था तो ये प्लस हो गया और ये एक्स रह जाएगा हमारे पास, तो एक्स की वैल्यू होगी थ्री पाई बाय टू, ठीक है। और यहाँ से आ जाएगा हमारे पास ये माइनस है तो ये बन जाएगा three x five pi by two, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी फाइव पाई बाय सिक्स। तो आप देखिए हमारे तीन आंसर कौन से है, five pi by six, pi by six और थ्री पाई बाय टू। देखिए वही आंसर आ रहे हैं। तो इस तरीके से भी कर सकते हैं, यानी ये ऑल्टरनेटिव मेथड है, राइट। अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ये थोड़ा सा बेसिक क्वेश्चन था, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था। आपको सिर्फ इतना मुझे बताना है कि वन डिग्री और वन रेडियन का रिलेशन क्या होता है। तो हमने रिलेशन पढ़ा हुआ है कि pi radian is equal to one eighty degree होता है, यानी अगर मैं वन रेडियन की बात करूँ तो एक तरह से ये one eighty by pi degree हो जाता है ना। और जब पाई की value three point one four put करते हैं अप्रॉक्सीमेटली, तो आपको याद होगा ये जो एंगल आता है ये आता है फिफ्टी सेवन पॉइंट थ्री अप्रॉक्सीमेटली। तो हम ये कह सकते हैं कि वन रेडियन जो होता है वो डिग्री में किसके इक्वल होता है, फिफ्टी सेवन पॉइंट थ्री। तो इसका मतलब सत्तावन डिग्री को जोड़ोगे तब जाके एक रेडियन बनेगा। बस इसी क्वेश्चन को पकड़ लेना अब हमें। तो क्या करना है इन क्वेश्चंस के अंदर, आपको बहुत ही सिंपल अप्रोच बता रहा हूँ। देखिए जैसे ये एक्स एक्सिस है तो यहाँ पे रेडियन में आप बना दो, तो <clears throat> रेडियन जब हम बनाएंगे या डिग्री जब बनाएंगे तो ये आएगा वन डिग्री समवेयर और ये आएगा हमारे पास fifty seven point three degree, right, क्योंकि रेडियन है, यानी इसको हम वन रेडियन भी कह रहे हैं, क्योंकि रेडियन बाद में आएगा, क्योंकि रेडियन बड़ा है, है ना। अब आप अगर ये क्वेश्चन जरूरी नहीं साइन में आए, ये कॉस में भी आ सकता है, टैन में भी आ सकता है। तो आपको याद रखना है साइन एक्स का ग्राफ कैसा होता है। साइन एक्स का ग्राफ होता है बेटा इस तरह से, जीरो से नाइन्टी तक वन जाता है, नाइन्टी तक वन जाता है, इसको कहते हैं हम इंक्रीजिंग फंक्शन, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। तो इसलिए अगर आप देखो तो कम वाले पे कम वैल्यू आ रही है और ज़्यादा वाले पे ज़्यादा वैल्यू आ रही है। इसका मतलब साइन की जो वैल्यू है वन डिग्री पे कम है और ये वन रेडियन है, सो साइन वन रेडियन पे ज़्यादा वैल्यू है क्योंकि ये वैल्यू ये वाई दे रहा है। तो इसका मतलब हम ये देख पा रहे हैं कि साइन वन डिग्री छोटा है वन रेडियन से, तो यानी हमारे पास ऑप्शन कौन सी सही आ रही है, वन डिग्री छोटा है, यानी बी ऑप्शन आ रही है। यानी ग्राफ से हम समझ सकते हैं। अगर ये क्वेश्चन कॉस में होता, ठीक है, बस अपने याद रखना है कि वन डिग्री रेडियन से छोटा है, वन रेडियन से। अगर ये कॉस में क्वेश्चन होता तो कॉस का जो ग्राफ होता है बेटा वो ऐसे आता है, वन से लेके ज़ीरो तक आता है, नाइन्टी के बीच में। तो वन डिग्री यहाँ होता, वन रेडियन यहाँ होता। तो उस केस में वन डिग्री ज़्यादा होता। तो अगर ये कॉस का क्वेश्चन होता तो आप कहते हैं cos one degree is greater than cos one radian, right. और अगर ये टेन का क्वेश्चन होता, टेन का, तो टेन का ग्राफ ऐसे जाता है इन्फिनिटी तक, इस तरह से आपको ग्राफ याद रखने हैं। तो टेन के केस में भी ये वन डिग्री वन रेडियन से छोटा आ रहा है, तो टेन के केस में हम लिखते हैं tan one degree is less than tan one radian. तो यानी ये क्वेश्चन जरूरी नहीं साइन पे बने, बट इसके तरीके से और भी क्वेश्चन बन सकते हैं, तो मैंने बता दिया। आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि वन डिग्री वन रेडियन से छोटा होता है, तो अगर ग्राफ इंक्रीजिंग है, ऊपर की तरफ जा रहा है स्मॉलर से, तो छोटे पे छोटी वैल्यू आएगी, बड़े पे बड़ी। अगर कॉस का क्वेश्चन है तो उल्टा होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, टेंथ क्लास का क्वेश्चन है कि ये रिलेशन हमें दे रखा है seven cosec theta minus one equal to three cot theta. अब जब ये क्वेश्चन आया माइंड में तो हमें ना टेंथ की एक प्रॉपर्टी याद आ गई कि cot square theta plus one equal to cosec square theta होता है, राइट। तो उसका यूज़ हो सकता है, बट वो तब होगा जब स्क्वायर होगा। तो हमने क्या कर दिया, इस इक्वेशन का स्क्वायर कर दिया, ठीक है। अब इस कॉट स्क्वायर एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, तो हम कहेंगे इस कॉट स्क्वायर को लिख सकते हैं cosec square theta minus one लिख सकते हैं। और यहाँ पे हमारे पास आ गया cosec square theta minus one और प्लस वन, यहाँ पे आ गया हमारे पास कॉसेक थीटा माइनस वन का स्क्वायर, ये इससे कट जाएगा तो हमारे पास आ गया सेवन का square equal to cosec theta minus one equal to three का square cosec theta plus one. अब आप क्या करो, इसको कॉसेक थीटा प्लस वन से मल्टीप्लाई कर दो। अब कॉसेक थीटा प्लस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा cosec theta plus one cosec square theta minus one, यानी बन गए आपके पास कॉट स्क्वायर थीटा, और ये बन गया थ्री का square cosec theta plus one. अब स्क्वायर से स्क्वायर काट दो सारे के सारे, तो आप देखोगे आपके पास वही रिजल्ट आ गया seven cot theta equal to three cosec theta plus one. तो इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। ये एक तरीका हुआ, नहीं तो दूसरा तरीका रेशनलाइज कर दो। अगर आप ना सेवन बाई थ्री की वैल्यू निकालो cot by cosec theta minus one और फिर रेशनलाइज कर दो, तब भी आंसर आ सकता है। तो ये हम देखिए हमने वही किया, यानी प्रॉपर्टी हमें दिखी कॉसेक और कॉट टेंथ की प्रॉपर्टी से रिलेट होता है, तो मैंने उसकी अकॉर्डिंग निकाल दिया। पहले स्क्वायर करा, जो टर्म कर थी कट कर दिया, और क्योंकि मुझे यहाँ पे सेवन कॉट थीटा बनाना था तो यहाँ पे कॉसेक थीटा माइनस वन था, तो कॉसेक थीटा प्लस वन से मल्टीप्लाई कर दिया दोनों साइड और उसके बाद रिप्लेस कर दिया, ठीक है।
अब देखते हैं इस टाइप के क्वेश्चन कैसे करते हैं ज़रा। ठीक है, बहुत सिंपल कंसेप्ट है, वो बहुत पुराना क्वेश्चन है। आप देखो ये जब 2001 जब हर जगह लिखा है, इसका मतलब 2001 में क्वेश्चन बना होगा, 2021 है तो उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन फ्रेम हो जाएगा। बट अप्रोच क्या होती है पहले हम देखते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन करने के लिए आपको ना दो तीन चीज़ें याद रखनी है बेटा, कि साइन एन पाई हमारा ज़ीरो होता है, यानी sine one pi, two pi, three pi, four pi, ये सब ज़ीरो होते हैं। ठीक है, एक तो ये रिलेशन याद रखिएगा, आगे याद फ्यूचर में बहुत काम आएगा। और कॉस एन पाई हमारा माइनस वन होता है की पावर एन होता है। इसका मतलब है अगर हमारे पास cos even multiple of pi आएगा, जैसे दो पाई तो वन होगा, ऑड मल्टीपल पाई आएगा तो जी माइनस वन होगा। जैसे अगर मैं पूछूँ यहाँ पे cos two thousand one pi कितना होगा, तो कहेंगे ऑड है इसलिए माइनस वन आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से ये हेल्प करता है हमें। ठीक है, और बिल्कुल सेम लॉजिक यहाँ पे टेन में होता है, टेन एन पाई भी हमारा ज़ीरो होता है। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी चाहिए, हेल्प करती है, राइट। तो इससे कर सकते हैं, नहीं तो आपको क्या करना है इन क्वेश्चन को, अब इसमें हम कौन कौन सी वैल्यू फटाफट निकाल सकते हैं। एक तो हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं बेटा, है ना, हम कह सकते हैं इसकी वैल्यू माइनस वन आ रही है। ठीक है, अब यहाँ देखते हैं ये क्या चीज़ है, कॉट पाई बाई टू। तो एक चीज़ याद रखनी है आपने एक और, कि cos odd multiple of pi by two zero होते हैं। तो चार चीज़ें आप याद रखिएगा, एक साइन एन पाई ज़ीरो होता है, यानी साइन के सारे मल्टीपल ज़ीरो होते हैं पाई के, sine one pi, two pi, three pi. Tan n pi zero होता है, cos n pi minus one होता है, और cos n pi by two यानी odd multiple of pi by two सब ज़ीरो होते हैं, याद रखिएगा। और ऐसे ही कॉट में बिहेव करता है, ठीक है, तो कॉट में बिहेव करता है। तो देखो ये odd multiple of pi by two है, यानी ये भी ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि कॉस बाय साइन होता है तो ऊपर ज़ीरो हो गया तो एवरीथिंग is zero, यानी हमने इसका आंसर निकाल लिया माइनस वन पहले वाले का, दूसरे का ज़ीरो। अब इनको कैसे करें, तो आप क्या करो बेटा, जैसे sec two thousand one pi है ना, आप पहले ना इसका थ्री का मल्टीपल इसके आसपास बना लो कि क्या बनेगा थ्री का मल्टीपल। तो हम देख रहे हैं कि थ्री का मल्टीपल ये खुद ही बन रहा है, तो जैसे ही हमने देखा ये थ्री से डिवाइड हो रहा है, छः तीन अठारह दो, छः तीन अठारह दो सात, तो ये बन गया cos sec six six seven pi, यानी कॉस सेक का उल्टा होता है या सेक कॉस का उल्टा होता है, एक ही बात है, यानी ये बिल्कुल इसी तरह बिहेव करेगा। ऑड मल्टीपल ऑफ पाई है तो माइनस वन आंसर आ जाएगा, यानी हमने तीसरे वाले का आंसर भी निकाल लिया माइनस वन। कैसे, हमें क्या क्या चीज़ याद रखनी है, मैं दोबारा याद करवा देता हूँ आपको क्या क्या चीज़ें याद रखनी है हमने। एक कॉस एन पाई या sec n pi minus one की पावर एन होता है, साइन एन पाई और टेन एन पाई ज़ीरो होते, और कॉस का जो कॉस और कॉट का ऑड मल्टीपल, अभी इसका मतलब होता है odd number, odd multiple of pi by two zero होता है। इसके बेसिस पे हमने ये क्वेश्चंस करने हैं। तो पहले वाले की वैल्यू माइनस वन, फिर ज़ीरो, फिर माइनस वन। अब आ रहा है हमारे पास tan two thousand one pi by four. तो आप क्या करो, ऊपर जो नंबर आ रहा है उसको ना आप फोर का मल्टीपल बना लो, तो हमारे पास आ जाएगा दो हज़ार पाई प्लस पाई। अब आप इसको अलग अलग कर दो बेटा, तो ये बन जाएगा टेन पाँच सौ पाई, क्योंकि चार से कट गया ना, प्लस पाई बाई फोर। अब आप चेक करो ये कौन से क्वाड्रेंट में है, तो ज़ीरो, ये टू पाई, फिर फोर पाई, फिर सिक्स पाई, यानी इवन मल्टीपल पाई यहाँ आएगा, यानी इसका मतलब घूम फिर के पाँच सौ पाई यहाँ आ जाएगा। तो पाँच सौ पाई जो हमने कर दिया, ये फाइव हंड्रेड पाई होगा, और प्लस पाई बाई फोर कर देंगे तो आप फर्स्ट क्वाड्रेंट में चलेंगे, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव ही होता है, तो टेन पाई बाई फोर आ जाएगा, यानी इसका आंसर वन हो गया, यानी हमने इसका आंसर वन निकाल दिया। अब बचता है हमारे पास लास्ट टर्म कॉसेक, बिल्कुल इसको भी वैसे ही करना है। ये कॉसेक जो है हमारे पास वो दो हज़ार एक पाई बाई फोर है, इसको भी हमने वैसे ही ब्रेक कर देना है, पाई फोर का मल्टीपल बना के जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा five hundred plus pi by four. अब फिर से वही पाई फाइव हंड्रेड यहाँ पे आएगा और इसमें प्लस पाई बाई फोर कर दोगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में चलेंगे आप, और इसका आंसर आ जाएगा कॉसेक पाई बाई फोर, और कॉसेक फोर्टी फाइव हमारा रूट टू होता है, यानी हमारा ओवरऑल आंसर कितना आएगा देखें हम, पहले पार्ट का आंसर माइनस वन, फिर ज़ीरो, फिर माइनस वन, फिर प्लस वन और फिर रूट टू। तो वन से वन कट गया तो ओवरऑल हमारा आंसर आ गया रूट टू माइनस वन, ठीक है। तो इस तरह की इनका टाइप के क्वेश्चंस को हम करते हैं। <clears throat> अगला देखते हैं, ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है। देखिए कह रहा है कि ये सारी टर्म्स को सॉल्व करके हमारे पास a sine x plus b आ रहा है, यानी सबको हमने साइन कॉस में कन्वर्ट कर दिया, तो ए प्लस बी कितना होगा। तो पहली चीज़ आपने याद रखनी है कि ना जब भी ऐसे क्वेश्चन को डील करते हैं तो एक्स बाद में रखे तो ज़्यादा अच्छा रहता है, यानी हम इसको लिख सकते हैं cos three pi by two minus x, क्योंकि cos minus theta cos theta होता है तो हमने माइनस को इग्नोर कर दिया। अब थ्री पाई बाई टू, अब इसमें क्या प्रॉपर्टी याद रखनी है आपने कि जब भी odd multiple of pi by two होता है तो हम कॉम्प्लीमेंट चेंज कर देते हैं, तो कॉस बन जाएगा साइन में, पहली चीज़। अभी प्लस माइनस भी देखेंगे बेटा, ठीक है। अभी हम देखते हैं अगर odd multiple of pi by two है तो कॉम्प्लीमेंट चेंज होगा, नहीं तो सेम रहेगा। ये भी odd multiple of pi by two है, ये कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा। ये साइन थर्टी टू पाई है, थर्टी टू पाई है, इवन मल्टीपल है तो ये साइन एक्स ही आएगा। एक चीज़ तो हम ये देखते हैं, अभी प्लस माइनस भी आएगा। ऑड मल्टीपल ये आपके पास पाई बाय टू नहीं है तो हमारे पास आ जाएगा डायरेक्टली ये कॉस ये भी कॉस और ये साइन, क्योंकि पाई बाय टू पे कॉम्प्लीमेंट चेंज होता है। दूसरी बात, कौन से क्वाड्रेंट में होगा, ध्यान से देखना आप। थ्री पाई बाय टू ये होता है ज़ीरो, ये होता है पाई बाय टू, ये होता है पाई, ये होता है three pi by two. Three pi by two minus किया तो अब थर्ड क्वाड्रेंट में आ गया, थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है तो माइनस साइन लगा दोगे। ये है three pi by two plus x, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में गया, फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव नेगेटिव होता है तो माइनस लगा दोगे। अब हम सबको क्लब अगर करें तो क्या देख रहे हैं हम, देखें इसका आंसर आ रहा है माइनस साइन एक्स, अगले का आ रहा है माइनस कॉस एक्स, ये थर्टी टू पाई, वही सेम बेटा, ज़ीरो से two pi, four pi, sixteen pi, इस तरह से थर्टी टू पाई और प्लस करोगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में चलेंगे, इसका आंसर साइन एक्स ही आएगा क्योंकि क्वाड्रेंट चेंज नहीं हो रहा। माइनस अट्ठारह, नाइनटीन पाई का होगा, देखें ज़ीरो से टू पाई, इस तरह से यहाँ तक आ जाएगा अठारह पाई, ये उन्नीस पाई, उन्नीस पाई में से माइनस करोगे तो आप सेकेंड क्वाड्रेंट में हो गए, सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो उसको लिख देंगे अट्ठारह cos x. Fifty six pi even multiple है, यहाँ आएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में चले गए तो इस पार्ट का आंसर आ जाएगा हमारे पास कॉस एक्स। अगला लास्ट सेवनटीन पाई, सेवनटीन पाई कहाँ होगा, दोबारा बना देता हूँ मैं, यहाँ पे होगा odd multiple of pi, plus करोगे <clears throat> तो थर्ड क्वाड्रेंट में चलेंगे, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव नहीं होता नेगेटिव होता है, तो ये इससे कट गया, ये इससे कट गया, यानी हमारे पास आ गया eighteen cos x plus nine sine x. यानी इसका मतलब है हमारे पास ए जो है, क्योंकि वो बोला था इसको हम a sine x plus b cos x लिख सकते हैं, ए नाइन है और बी एटीन है, तो सम कितना हो जाएगा, तो हम कहेंगे सत्ताम सम सत्ताईस हो जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को कर सकते थे। ये तो बहुत ईजी से क्वेश्चन है, बस इसमें थोड़ा सा ध्यान से समझना, ये एन आ जाता है तो कई बार बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। <clears throat> ये कह रहा है <clears throat> P N minus P N minus two निकालो, तो अगर पी एन ये है बेटा, यानी पावर में एन है इस तरह से, तो एन माइनस वन क्या होगा, तो हम कहेंगे पावर में एन माइनस वन हो जाएगा, क्योंकि एन की जगह एन माइनस वन हो जाएगा यहाँ पे, और मैं माइनस कॉमन ले लिया है तो ये दोनों माइनस हो जाएंगे। अब हम क्या देख रहे हैं कि इन दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है, तो देखो बेटा यहाँ पे पावर एन है, यहाँ एन माइनस टू है, तो छोटी पावर कौन सी है, <clears throat> तो हम कहेंगे छोटी पावर तो हमारी कॉस की पावर एन माइनस टू है, कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ बच गया कॉस स्क्वायर थीटा, ये बच गया माइनस वन। इन दोनों में से देखते हैं छोटी पावर कौन सी है, तो हम कहेंगे साइन की पावर एन माइनस टू छोटा है, क्योंकि एन में से टू माइनस हो रहा है तब तो वो छोटा ही हो गया ना, तो यहाँ बच गया sine square theta minus one. अब हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी हुई है, sine square theta plus cos square theta one होता है, तो उस प्रॉपर्टी से cos square theta minus one क्या हो जाएगा, तो हम कहेंगे साइन चला जाएगा उधर, यानी इसकी वैल्यू हो जाएगी हमारे पास माइनस साइन स्क्वायर थीटा।
ऐसे ही sine square theta minus one क्या होगा, तो हम कहेंगे वन इधर आ जाएगा, कॉस तो चला जाएगा, तो इसकी value minus cos square theta हो जाएगी। बस हमारा ऑलमोस्ट क्वेश्चन खत्म है। अब देखो यहाँ से कॉमन क्या आ रहा है, कॉमन कॉस की पावर एन माइनस टू है, ये टू है, तो कॉस स्क्वायर थीटा कॉमन ले लेते हैं, माइनस भी कॉमन आ रहा है, या साइन स्क्वायर थीटा कॉमन आ जाएगा, तो हमारे पास बचेगा, यहाँ बचेगा हमारे पास cos square theta, sine square theta तो कॉमन आ गया, कॉस स्क्वायर कॉमन ले लिया तो यहाँ पे दो पावर और कम हो गई, यहाँ पे भी दो पावर और कम हो गई, तो ये बन गया हमारे पास कितना, पी एन माइनस फोर, क्योंकि पावर में एन माइनस फोर आ चुका है और बाहर आ चुका है minus cos square theta sine square theta. तो यहाँ पूछा था कि अगर ये के times P N minus four है तो के क्या होगा, तो हम कहेंगे के तो हमारा ये है, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आ जाएगी। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, नहीं तो इस पर आप एन की वैल्यू फोर पुट करके भी कर सकते हो, ईजी हो जाएगा, ठीक है। ये तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार कॉमन एग्जाम में भी आया है कि यहाँ पे देखिए sine theta plus sine square theta one है, तो मैं अगर इसको ले जाऊँ तो one minus sine square theta बन जाएगा, जो हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, यानी हम कॉस स्क्वायर थीटा को साइन थीटा लिख सकते हैं। तो अब ये जो इक्वेशन है जिसकी वैल्यू पूछी हुई है हमसे बेटा, अब इसको हम लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा और इसको लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर। अब कॉस थीटा की वैल्यू तो साइन थीटा आई हुई है हमारे पास, तो इसको लिख देते हैं साइन थीटा और इसको लिख देते हैं साइन थीटा का होल स्क्वायर, यानी साइन स्क्वायर थीटा। तो हमारे पास यही आ गया वापस, और ये तो हमारा वन है, तो यानी इसका वैल्यू भी वन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं लॉग के क्वेश्चन में हमें क्या करना होता है, बेस सेम बनानी होती है बेटा। तो पहले यहाँ पे देखते हैं कि ये टू है बेस, ये टू है बेस, तो हम ना वन को भी टू बना देते हैं। कैसे बना देते हैं, इसको लिख देते हैं लॉग टू बेस पे टू, लिख सकते हैं क्योंकि लॉग ए बेस पे ए वन होता है इसलिए, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, इसको लिख दिया लॉग टू बेस पे minus three sine theta equal to, इसको पावर बना दिया तो लॉग टू बेस पे कॉस थीटा, क्योंकि ना प्रॉपर्टी होती है, अभी मैं बताता हूँ क्या प्रॉपर्टी, कौन सी प्रॉपर्टी हमने लगाई कि लॉग ए बेस पे ए वन होता है, बस ए पॉजिटिव होना चाहिए ग्रेटर देन वन, और अगर कोई टर्म आगे हो लॉग में तो उसको हम पावर बना देते हैं। तो ये प्रॉपर्टी यूज़ करी हमने। अब log a plus log b क्या होगा, तो हम कहेंगे log a plus log b हो जाएगा लॉग ए इंटू बी, ये बन जाएगा लॉग टू बेस पे टू कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है ना, लॉग ए लॉग बी तो बन जाएगा two cos square theta. Log से लॉग कट कर देते हैं, तो ये आपका तो आज वाला पहला क्वेश्चन ही बन गया, minus three sine theta equal to two cos square theta. तो सबको हम कॉस में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो कॉस में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा, इसको कॉस में कन्वर्ट करेंगे तो ये टू कॉस स्क्वायर थीटा और माइनस थ्री साइन थीटा है, तो साइन थीटा को एज इट इज रहने देते हैं, कॉस को कन्वर्ट कर देते हैं, तो इसको लिख देते हैं one minus sine square theta. तो आप देखोगे एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई हमारी, तो ये बन जाएगा two sine square theta with negative sign, और फिर मैं माइनस कॉमन ले लूँगा तो ये भी प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा। अब इसके फैक्टर बना देते हैं, तो टू साइन स्क्वायर थीटा इसको लिख देते हैं four sine theta minus sine theta. तो आप क्या नोट करें बेटा, टू साइन थीटा कॉमन आ जाएगा तो बन जाएगा साइन थीटा प्लस टू, यहाँ से माइनस वन कॉमन आ जाएगा साइन थीटा प्लस टू, तो पूरे से साइन थीटा कॉमन आ गया। तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास फैक्टर बन गए साइन थीटा प्लस टू और two sine theta minus one. तो हमारे पास साइन थीटा की दो वैल्यू आ गई, यहाँ से आ गई माइनस टू जो रिजेक्ट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आपको याद होना चाहिए, हम कह देंगे ये रिजेक्टेड है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है और हमें पता भी होना चाहिए कि साइन की जो वैल्यू होती है वो हमेशा लाई करती है किसके बीच में, माइनस वन से वन के बीच में, कभी भी वन से बड़ी नहीं होती, कभी भी माइनस वन से छोटी नहीं होती। तो माइनस टू तो माइनस वन से छोटा है, पॉसिबल नहीं है। तो जब इसको रखेंगे तो साइन थीटा हाफ आ जाएगा। अब हमें बताना है इस क्वेश्चन में कि साइन की कौन कौन सी वैल्यू होगी जो ज़ीरो से टू पाई के बीच में होगी। तो हम कहेंगे कि भाई साइन तो टू पाई हाफ आ रहा है, बल्कि साइन थीटा पॉजिटिव हाफ आ रहा है। पॉजिटिव कहाँ होता है, तो हम कहेंगे पॉजिटिव तो हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट और सेकंड क्वाड्रेंट में होता है साइन थीटा पॉजिटिव, यानी जो थीटा होगा वो या तो अल्फा हो जाएगा या पाई माइनस अल्फा हो जाएगा। अब अल्फा कहाँ से लाते हैं, हम देखते हैं कि ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल में साइन थीटा की वैल्यू हाफ कब होती है, वो होती है थर्टी डिग्री पे, यानी ये हो जाएगा पाई बाई सिक्स और ये हो जाएगा pi minus pi by six, यानी थीटा की दो वैल्यू आ गई हमारे पास, पाई बाई सिक्स और फाइव पाई बाई सिक्स। तो इसका यही आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है। या तो हमें ना वैल्यू, इनकी वैल्यू पता होनी चाहिए बेटा, ठीक है, कि कॉस फिफ्टीन की वैल्यू क्या होती है, साइन फिफ्टीन की क्या होती है। आ, वैसे इसने पूछा इनमें से कौन सा नंबर रेशनल है, रेशनल मतलब जिसमें रूट ना आए, ठीक है ना, बस ऐसा नंबर हो पी बाई क्यू फॉर्म में और पी और क्यू हमारे पास इंटीजर होने चाहिए। तो हमें ना वैसे साइन फिफ्टीन की वैल्यू पता है, हालांकि इस क्वेश्चन में ज़रूरत नहीं है निकालने की, मैं फिर भी बता देता हूँ। साइन फिफ्टीन डिग्री हम कैसे निकालते हैं, इसको निका-, निकालते थे फोर्टी फाइव माइनस थर्टी करके, फिर साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा देते हैं, तो ये बन जाता है root three minus one upon two root two. Cos fifteen की वैल्यू कैसे निकालते हैं, कॉस फिफ्टीन की वैल्यू निकालते हैं बेटा cos forty five minus thirty करके, कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा देते हैं, तो इसकी वैल्यू आ जाती है root three plus one upon two root two, ठीक है। ऐसे आप सेवेंटी फाइव की भी निकाल सकते हो। तो ये तो हमारा रेशनल नंबर नहीं है क्योंकि नीचे रूट आ रहा है, ठीक है। और कॉस फिफ्टीन भी हमारा रूट रूट में आ रहा है, इसलिए रेशनल नंबर नहीं है। कॉस इसे ऐसे ही यहाँ पे देखो अगर आप कि कॉस सेवेंटी फाइव को हम लिख सकते हैं, कॉस सेवेंटी फाइव को लिख सकते हैं नाइन्टी माइनस फोर फिफ्टीन, और कॉस नाइन्टी पे कॉम्प्लीमेंट चेंज हो जाता है साइन फिफ्टीन बन जाएगा, यानी sine fifteen into sine fifteen है, यानी root three minus one upon two root two करोगे तो हमारे पास ऊपर तो परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा, ऊपर आ जाएगा रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर जो होगा A square plus B square minus two A B, और नीचे आ जाएगा एट। तो यहाँ पे फिर से रूट आ गया, तो ये फिर से इरेशनल नंबर है, रेशनल नहीं है, इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता, इन्हें ऑप्शन ये सही होगी। बट ये तब करनी है अप्रोच जब आपको फिफ्टीन डिग्री की वैल्यू पता हो। अगर नहीं पता तो इसका दूसरा मेथड बताता हूँ आपको क्या करना है। आपने यहाँ पे ना साइन फिफ्टीन डिग्री था बेटा, क्वेश्चन देखते ही पिक हो जाता। आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, कोई फिफ्टीन की वैल्यू नहीं याद रखनी, आपको एक फॉर्मूला याद रखना था कि sine theta into cos theta और टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो साइन टू थीटा होता है, राइट। तो अगर आपको ये फॉर्मूला पता था तो आप सीधा लिख सकते हैं इसको। कैसे, हमने क्या किया, इसको टू से डिवाइड किया, टू से मल्टीप्लाई किया। अब ये अंदर फॉर्मूला बन रहा है sine two sine theta cos theta, यानी साइन टू थीटा का, यानी एंगल डबल हो जाएगा, ये साइन थर्टी डिग्री आ गया। साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू हाफ होती है, तो हाफ इंटू हाफ करेंगे तो वन बाई फोर आ जाएगा विदाउट रूट है। तो ये हमारा रेशनल नंबर है। हालांकि अगर आप वैल्यू पुट करके देखते ना तब भी हो जाता, बट थोड़ा बड़ा हो सकता है, बट अगर आपको फॉर्मूले पता हो तो आप इसको फटाफट कर सकते हो। तो ये फर्स्ट ट्यूटोरियल के नाइन क्वेश्चन से आई होप आपको क्लियर होंगे, ठीक है। Thank you.